नमस्कार दोस्तों हमारे वीडियो में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे घर पर हेस्पा कैसे करें दोस्तों आज भागवार की जिन्दगी में बालों का जड़ना या बालों में रूखा पनाना आम समस्या हो गई है तो आज हम आपको बताएंगे कि स्पा के जरी आप अपने बालों को कैसे खुबसूर्टी दे सकते हैं दोस्तों स्पा का नाम सुनते ही हमारे जहन में यही ख्याल आता है कि हमें घंटों समय लगा कर काफी पैसे खर्च करने के बाद ही स्पा पार्लर में जाकर ही करवा सकते हैं पर ऐसा बिलकुल नहीं है हम इसे घर पर भी आसानी से कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दू कि हेर स्पा एक खास दरग का ट्रीटमेंट है जिसमें मसाज, क्रीम और स्टीमिंग का यूज किया चाता है बालों का हेर स्पा करने से पहले आपको यह ध्यान रखना जरूरी है कि आपके बालों का टेक्शर ओईली है, नॉर्मल है या ड्राइ है सबसे पहले आप बालों को मॉश्चराइज करने के लिए कोई अच्छे से हेर ओल का इस्तमाल करे खेरोल करने के बाद आप इसे किसी अच्छे मरी शैंबूज से धो सकते हैं धोने के बाद आप इसे किसी भी स्पा क्रीम से स्पा क्रीम मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है दोस्तों इस cream को लेकर आप इसे हलकी हाथों से scalp और root तक मसाज करें मसाज करते वक्त आप यह ध्यान रखें कि आपके strokes हलके हो और roots पे आपका ध्यान काफी जाए फिर इसे आप थोड़ी दे के लिए बालों में absorb करने के लिए रहने दे दोस्तों इसके बाद आप अच्छे से बालों की स्टीमिंग करें दोस्तों स्पा का में प्रोसेस है स्टीमिंग स्टीमिंग के लिए यह ज़रूरी नहीं कि आप किसी महंगी स्टीमर से ही इसका ल्यूज करें आप घर पर भी इसे स्टीम कर सकते हैं आप किचिन में जाकर थोड़ा सा पानी गर्म कर लें. उसमें तॉलिया डाल कर उसमें पानी को एक्सस पानी को निचोड लें. और उसके बाद उसे तॉलिया को पढ़िया से अपने बालों में रैप करें. और उसे कुछ देर के ये छोड़ दें. इससे आपके बालों के रोम तरह की शांबू यूज़ करने की ज़रत नहीं है दोस्तों आपको हमारे यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर ज़रूर बताए